मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में दो साल पहले 20 गाँवों में पेयजल की बहुत समस्या थी। खेतों में बने कुओं, नदी से गाँव की महिलाओं, आदमियों को पानी भरकर लाना पड़ता था। शहरी भाषा में कहें तो छोटा टैंकर, लेकिन गाँव की बोली में कही जाने वाली कोठी पानी ढुलाई का बड़ा साधन मानी जाती थी। बैलगाड़ी पर कसी ये कोठी गाँव के बाहर के पेयजल स्रोतों से पानी ढोकर लाती थी।
चार बजे उठ के हम कुएँ पे लगाते थे नंबर कोठी का। लाइन लगी रहती थी हमारे इधर से। तो कोठी का नंबर लगता था, फिर कुएँ से हम पानी खींच के भरते थे, फिर हम पानी लेके आते थे कोठियों से। इस टाइप से चलता था हमारे यहाँ काम।
बहुत परेशानी आती थी। कोठियों से पानी लाना पड़ता था दूर दूर से। अब अच्छा हो गया, बहुत परेशानी दूर हल हो गई हमारी।
लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग ने इन गाँवों का अध्ययन करने के बाद ये पाया कि यहाँ भूजल आधारित नल जल योजना की सफलता की संभावना ना के बराबर है, क्योंकि यहाँ भूजल का स्तर बहुत नीचे है और गर्मियों में तो ये सैकड़ों फीट नीचे चला जाता है। ऐसे में विभाग ने सतही स्रोत आधारित नल जल योजना का खाका तैयार किया और ताप्ती नदी से पानी इन गाँवों तक पहुँचाने की योजना बनाई। इस योजना की शुरुआत अप्रैल 2014 में हुई थी और 2016 में अगस्त के महीने से योजना से पानी की सप्लाई शुरू हो गई। पूरी योजना पर 34 करोड़ अंठानवे लाख रुपए खर्च हुए और इस योजना से गाँव की वर्तमान तीस हजार की आबादी को शुद्ध पेयजल का लाभ मिलने लगा। विभाग ने ये योजना 20 सालों की अनुमानित आबादी पैंतालीस हजार की आवश्यकता की पूर्ति हेतु तैयार की है। इस योजना के तहत ताप्ती नदी में 108 मीटर लंबाई और 3 मीटर ऊंचाई का एनिकट बनाकर पानी को रोका गया। फिर नदी से करीब 6 किलोमीटर दूरी तक पाइपलाइन बिछाकर पानी फिल्टर प्लांट तक लाया गया। धनोरा गाँव में ही फिल्टर प्लांट निर्मित किया गया। इसी प्लांट में नदी के पानी को स्टोरेज किया जाता है। इसकी क्षमता तीन दशमलव सात छह एम एल डी की है। इसमें पानी का शोधन कर पीने योग्य बनाया जाता है। पानी को गाँव में सप्लाई करने से पहले प्रयोगशाला में पानी का परीक्षण किया जाता है। ये प्रयोगशाला फिल्टर प्लांट कैंपस में ही बनाई गई है। प्रयोगशाला में भौतिक, रासायनिक और जीवाणु परीक्षण कर पेयजल की गुणवत्ता सुनिश्चित की जाती है। इन परीक्षणों से गुजरने के बाद ही पानी को घरों में पहुँचाया जाता है। पानी पहुँचाने के लिए विभाग ने 60 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन बिछाई है और गाँव के अंदर पेयजल आपूर्ति के लिए तिरपन किलोमीटर लंबी पाइपलाइन बिछाई गई है, जिससे घर-घर पानी पहुँच रहा है। बीसों गाँवों में जलापूर्ति की लाइनें बिछ चुकी हैं।
और उनसे जल प्रदाय प्रारंभ हो गया है। योजना से घरेलू कनेक्शनों की संख्या बावन सौ पहुँच चुकी है। इन घरों के लिए विभाग वर्तमान में प्रतिदिन दो दशमलव पाँच एमएलडी पानी की सप्लाई करता है। हर कनेक्शन धारी से सौ रुपए प्रतिमाह जल दर की राशि पंचायत या पेयजल उप समिति द्वारा ली जाती है। हर गाँव में समितियाँ बनाई गई हैं, जो जल दर की राशि का संग्रहण बखूबी तरीके से करती हैं। गाँव वाले भी खुशी खुशी पानी के बदले जल दर की राशि चुकाते हैं और चुकाएँ भी क्यों ना। आखिर इस योजना से ग्रामीणों का जीवन स्तर ही बदल गया है। पहले बूंद बूंद को तरसते ग्रामीण अब पानी से होने वाले काम आसानी से कर पाते हैं।
अब पानी की स्थिति अच्छी है, भरपूर पानी मिल रहा है, डेली आता, सुबह सात बजे नल आ जाता।
गाँव के स्कूल में बच्चों की पढ़ाई में होने वाली बाधा तक दूर हो गई है। पहले बच्चे पानी पीने के बहाने छुट्टी लेकर घर भाग जाते थे। एक बार पानी पीने के बहाने निकले तो ज़रूरी नहीं कि वापस क्लास में आएँगे ही, लेकिन अब स्कूल में ही पानी मिलने से बच्चों का ठहराव बढ़ रहा है। साथ ही मध्याह्न भोजन योजना का संचालन भी ठीक तरह से हो पा रहा है।
हमारे स्कूल में इससे फ़ायदा है कि हमारे बच्चों को घर से पानी नहीं लाना पड़ रहा। पानी की सुविधा यहाँ हो जाने से उनको पर्याप्त पानी यहीं के यहीं पीने को मिल जा रहा है। नहीं तो पहले क्या था, पानी नहीं था यहाँ तो बच्चे घर से बाटल लाते थे, बाटल में का पानी ख़त्म हुआ, फिर दौड़ के और घर को जाते थे।
और स्वच्छता अभियान को भी गति मिली है। इन गाँवों में एक बड़ा बदलाव ये भी देखने में आ रहा है। गाँव वालों को टाइम अब पानी भरने में खराब नहीं करना पड़ता। ऐसे में वो अपने बचे समय का सदुपयोग खेती बाड़ी, मजदूरी या दूसरे कामों में कर रहे हैं।
पहले गाँव में मतलब गुंडियों से, कोठियों से, टैंकरों से पानी आता था, जिसमें समय उसी में बर्बाद होता था, हर व्यक्ति का, हर महिला का। अब मतलब ये नल योजना होने से मतलब समय की बचत हो गई, क्या? उस समय में मतलब कृषि वर्ग के लोग अपना कृषि का कार्य करते हैं।
दो तीन घंटे पानी लाने में लग जाते थे। अब वो पूरी समस्या ख़त्म हो गई। अब घर पर पानी आ गया, पर्याप्त पानी भी मिल जाता और समय की बचत हो जाती।
पानी अच्छा मिल रहा भरपूर मिल रहा कमी नहीं है।
पहले तो बिल्कुल पर्याप्त पानी नहीं मिलता था, अब पर्याप्त पानी मिल रहा है, सब व्यवस्था ठीक ठाक चल रही है, बहुत बढ़िया।
मवेशियों को भी पानी भरपूर मिल जाता है। विभाग ये चाहता है कि गाँव के घर घर में शुद्ध पानी लोगों को मिले।